नमस्कार भाइयों बहनों, जैसा कि आप जानते हैं इस वीडियो में मैं आपको UKPSC AE की जो हमें हमारी अभी परीक्षा हुई थी 23 अप्रैल 2022 ऑनवर्ड्स, इसका रिजल्ट कब तक एक्सपेक्टेड है और कब इसके साक्षात्कार होने की संभावना है, इस बारे में मैं इस वीडियो के द्वारा आपको जानकारी देने की कोशिश करूँगा। आशा करता हूँ कि इस वीडियो को आप लास्ट तक देखेंगे। इसको मैं बहुत ही क्विकली समराइज़ कर दूँगा जिससे आप लोगों का भी ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। तो चलिए देख लेते हैं एक बार किस पैटर्न पे यूकेपीएससी द्वारा अपने रिजल्ट दिए जा रहे हैं डिफरेंट प्रिलिमिनरी एग्जाम्स के, और साथ ही फिर मैं एक प्रीवियस नोटिस जो ukpsc ae को लेकर आयोग द्वारा जारी किया गया था उसको भी रेफर करते हुए आपको बताऊँगा कि कब तक रिजल्ट आने की पूरी पूरी संभावना है। अगर आप यूकेपीएससी के प्रिलिमिनरी एग्जाम्स को देखें तो एपीओ का एग्जाम, असिस्टेंट प्रोसिक्यूशन ऑफिसर का एग्जाम आयोग द्वारा 21 नवंबर को करवाया गया। इसकी एग्जामिनेशन डेट थी 21 नवंबर और रिजल्ट दिया गया इनका 22 जनवरी को। ठीक है, 21 नवंबर टू 21 जनवरी, तो आपका ही हो जाता है अप्रोक्सीमेट आपका दिसंबर 21, जनवरी 21, तो अप्रोक्सीमेटली आपका 60 डेज मान लीजिए, which is 2 months. Then आपका FRO forest range officer का पेपर 28 नवंबर को करवाया गया, जिसका रिजल्ट आयोग द्वारा दिया गया 9 फरवरी को, which is again close to your 70 days, again 2 months 10 days. फिर जो आयोग द्वारा लोअर पीसीएस का पेपर आपका कराया गया, lower PCS Uttarakhand lower PCS 12 दिसंबर को ये पेपर आयोग द्वारा कराया गया और इसका रिजल्ट आयोग द्वारा दिया गया 24 फरवरी को। सो जनवरी फरवरी अगेन 70-72 डेज में आयोग द्वारा प्रिलिमिनरी लोअर पीसीएस का रिजल्ट दिया गया। अब आते हैं आपके मेन एग्जाम जो कि ukpsc ae का एग्जाम था, जो 23 अप्रैल 2022 onwards all over Uttarakhand different centres में आयोजित कराया गया आयोग द्वारा। एंड काफ़ी स्टूडेंट्स को इसके लेकर हमारे चैनल पर भी कमेंट्स आ रहे थे, डाउट्स आ रहे थे कि सर कब तक इसका रिजल्ट आ जाएगा, बिकॉज काफ़ी लोगों को लगता है कि अभी तक आंसर की जारी नहीं हुई है और कट ऑफ का भी एक फेयर बिट ऑफ आइडिया अभी तक लग नहीं पाया स्टूडेंट्स को। तो अगर 23 अप्रैल को आपका पेपर हुआ था ukpsc ae का and it lasted for 4 days, 23 April onwards आप देखेंगे तो 2 मंथ्स आपके कब तक हो जाते हैं, अप्रैल मई जून। तो आपका जो ukpsc ae का जो रिजल्ट है इसकी पूरी पूरी संभावना है ये आएगा आपका या तो फिर आपका जून एंड में, June and, I am again stating it, UKPSC का रिजल्ट आपका आएगा जून एंड में या तो फिर आपका starting of July. So the time interval of expected date of your UKPSC AE result is June end to mid में, mid July, sorry June end to mid July, इसके बीच आपका ukpsc ae का रिजल्ट आ जाएगा। एंड अकॉर्डिंगली जो आपके इंटरव्यूज हैं they will be started by UKPSC in the month of August, somewhere starting from August mid. आपके इंटरव्यूज अगस्त मिड या अगस्त एंड में यूकेपीएससी द्वारा स्टार्ट कर दिए जाएँगे। Now let me tell you, आयोग द्वारा स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग ऑफ द ईयर में, I mean like when the year was closing, December 2021 के आसपास एक नोटिस जारी किया गया था जिसमें उन्होंने बोला था कि आयोग की आपकी परीक्षा, यूकेपीएससी की जो परीक्षा होगी वो होगी जनवरी में और इसके साक्षात्कार उनके द्वारा कराए जाएँगे मई में। तो आप देख सकते हैं ये जो टाइम इंटरवल है साक्षात्कार और पेपर का, ये कितने महीने का हो गया, जन फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, सो 4 मंथ्स का, राइट। अब आप देख सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया अभी 23 अप्रैल को आपकी परीक्षा हुई, इससे 4 मंथ्स आप लगा लें, मई, जून, जुलाई, अगस्त। सो कहीं ना कहीं मिड अगस्त या टुवर्ड्स एंड ऑफ अगस्त आपके इंटरव्यूज ukpsc ae के स्टार्ट हो जाएँगे। And again I am emphasising this fact, आपका जो रिजल्ट है वो आ जाएगा आपका जून एंड से लेके मिड जुलाई में किसी भी डेट में। तो आप अपनी तैयारी करते रहें, किसी भी एग्जाम को ना छोड़ें और जिस डेडिकेशन के साथ आप तैयारी कर रहे हैं उसमें कोई कमी ना आए, बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। काफ़ी स्टूडेंट्स ने काफ़ी अच्छा भी परफॉर्म किया है। तो ऑल द बेस्ट आपके अपकमिंग एग्जामिनेशंस के लिए। Keep working hard and keep learning. Thank you.